हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं समीर और आप देख रहे हैं samajkikhabrehindi t.v news। Maharashtra में लॉकडाउन के संकेत। CM उद्धव ठाकरे ने कहा-आज लॉकडाउन नहीं लगा रहा हूं, लेकिन एक दो दिन में हालात नहीं सुधरे तो सख्त कदम उठाने होंगे। हमारे चैनल के माध्यम से जनता से गुजारिश है कि लोग सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें, मास्क लगाएं, सैनिटाइज़र यूज़ करें, सरकार की हर गाइडलाइन का पालन करें। जिस तरह से अभी नाइट कर्फ्यू कहा गया है, लेकिन जनता उसका पालन नहीं कर रही है, जिसकी वजह से फ्यूचर में लॉकडाउन लग सकता है। अब ये जनता को सोचना चाहिए कि उसे नाइट कर्फ्यू का पालन करना है या लॉकडाउन का पालन करना है। हमारी गुजारिश सोशल वर्करों से भी है कि जहाँ पे भी ऐसा आप देखते हैं कि सरकार की गाइडलाइंस का उल्लंघन हो रहा है, वहाँ पे जो भी डिपार्टमेंट्स के ऑफिसर होते हैं, जिस भी डिपार्टमेंट के, उन्हें इत्तला करें ताकि सरकार की गाइडलाइन का पालन हो और लॉकडाउन लगने से महाराष्ट्र को बचाया जा सके।
samajkikhabrehindi news channel को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें। अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक और शेयर भी ज़रूर करें। अगर आपको हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं, अगर किसी भी तरीके का न्यूज़ या एडवर्टाइजमेंट देना चाहते हैं तो आप हमें इस नंबर पर कॉल करें seven triple six four seven triple one zero. धन्यवाद।
महाराष्ट्र में कोरोना अब तक का सबसे बड़ा विस्फोट हुआ है। गुरुवार को यह तिरालीस हजार एक सौ तिरासी नए संक्रमित, यह किसी भी राज्य में एक दिन में आया संक्रमण का सबसे बड़ा आंकड़ा है। CM उद्धव ने रात आठ बजकर तीस मिनट पर लोगों को संबोधित किया। उन्होंने हालात की गंभीरता बताते हुए बताई, लेकिन राज्य में लॉकडाउन बताई लेकिन राज्य में लॉकडाउन लगाने का ऐलान नहीं किया। हालांकि उद्धव ने आगे कहा, लॉकडाउन कोई हल नहीं, लेकिन वैक्सीनेशन के बावजूद संक्रमितों की संख्या लगातार बढ़ रही है। मैं आज लॉकडाउन नहीं लगा रहा हूं, लेकिन इसकी ओर इशारा कर रहा हूं। अगर अगले दो तीन दिनों में स्थिति नहीं सुधरी तो कठोर कदम उठाने पड़ेंगे। उद्धव सरकार ने कहा, मैं आप लोगों को बता दूं कि मैं यहां आपको डराने के लिए नहीं आया हूं, बल्कि जो परिस्थितियां चल रही हैं उसका समाधान निकालने के लिए आया हूं। कोरोना के कारण दुनिया में आर्थिक स्थिति में उतार चढ़ाव आया है। यह वायरस आप लोगों के धैर्य की परीक्षा लेने आया है। हमें एकजुट होकर धैर्य से कोरोना से लड़ना है। लॉकडाउन से आर्थिक स्थिति खराब होगी। उद्धव बोले, हम कुछ छिपाना नहीं चाहते।
CM उद्धव ने कहा कि हम एंटीजन रैपिड टेस्ट के बजाय आरटीपीसीआर टेस्ट को बढ़ा रहे हैं। आज हम 70 परसेंट टेस्ट आरटीपीसीआर कर रहे हैं। उन्होंने कहा, हम कोई भी चीज़ छिपा नहीं रहे हैं, हम कुछ भी छिपाना नहीं चाहते, हम सच ही लोगों को सामने लोगों के सामने रख रहे हैं। लोग पूछते हैं कि बिहार बंगाल में चुनाव हुए, वहाँ कोरोना नहीं बढ़ा, आपके यहाँ क्यों बढ़ रहा है? मुझे इससे मतलब नहीं है, मेरी जिम्मेदारी महाराष्ट्र की जनता के लिए है। पिछले मार्च की बात आपको याद होगी कि हमारे पास बेड नहीं थे, हॉस्पिटल्स नहीं मिल रहे थे और एम्बुलेंस कम पड़ रही थी। इसके बाद हमने इसमें सुधार किया। आज हमारे पास तीन लाख पचहत्तर हज़ार बेड्स संख्या है। यह हमारा बहुत बड़ा अचीवमेंट है। उद्धव ने कहा कि लोग लापरवाह हो गए हैं। महाराष्ट्र में शादियों में ज़्यादा भीड़ हो रही है। कोरोना महामारी परीक्षा ले रहा है। हमारे पास पर्याप्त सुविधाएं हैं, लेकिन इसी तरह मरीज बढ़े तो हम तो ये कम पड़ सकते हैं। हम सभी सुविधाएं बढ़ा लेंगे, लेकिन डॉक्टर और नर्स कहां से लाएंगे, यह सबसे बड़ी चिंता है। कई डॉक्टर और नर्स संक्रमित हो चुके हैं। कोरोना से ठीक होने के बाद भी इसका असर रहता है। अगर स्थिति ऐसी ही रही तो अगले पंद्रह से बीस दिन के बाद हम हालात संभाल नहीं पाएंगे। महाराष्ट्र में जब से वैक्सीनेशन का शुरुआत हुई है तब से अब तक का हम पैंसठ लाख लोगों का टीकाकरण कर चुके हैं। एक दिन में तीन लाख लोगों को वैक्सीनेशन लगाई जा रही है, इससे बढ़ाकर सात लाख कर सकते हैं। उनका कहना है लॉकडाउन से इकोनॉमी गिरेगी, नहीं लगाया तो कोरोना के केस बढ़ेंगे। हम यह देखना हमें यह देखना होगा कि कोविड नाइन्टीन पीड़ितों की संख्या कैसे बढ़ रही है। साल की शुरुआत में मुंबई में रोजाना 300 से 400 पॉजिटिव केस मिल रहे थे, लेकिन आज की डेट में यह हर दिन 8000 से ज़्यादा मरीज मिल रहे हैं। पूरे राज्य में पैंतालीस हज़ार से ज़्यादा केसेस मिल रहे हैं। हमारे पास जो कुल उपलब्ध बेड हैं उनमें से बासठ परसेंट भर चुके हैं। मेरा मानना है कि लॉकडाउन घातक है। अगर लॉकडाउन लगाते हैं तो अर्थव्यवस्था खराब होगी और नहीं लगाते हैं तो कोरोना के केस बढ़ रहे हैं। उन्होंने विपक्ष से भी कहा, मेरा नहीं वायरस का विरोध करें। उद्धव ने कहा कि विपक्ष मेरा विरोध कर रहा है। मैं सभी विरोधियों से यह कहना चाहता हूं कि जनता की लाइफ से खिलवाड़ करते हुए राजनीति न करें। अमेरिका के राष्ट्रपति ने कहा था कि कोरोना पर राजनीति नहीं होनी चाहिए, मैं भी यही कहना चाहता हूं। मैं उनसे यही कहना चाहता हूं कि वो अगर विरोध करना चाहते हैं तो वो वायरस का करें। जो लोग मास्क नहीं पहनते हैं उनका विरोध करें, जो लोग नियम का पालन नहीं करते हैं उनका विरोध करें। उन्होंने कहा, पुणे में सात दिन के लिए मिनी लॉकडाउन किया गया है। पुणे में सख्ती की शुरुआत पहली पहले ही की जा चुकी है। यहां अगले सात दिन से शादी और अंतिम संस्कार को छोड़कर सभी सार्वजनिक कार्यों को पर, पर आ, सभी कार्यों पर प्रतिबंध लगा दी गई है। अंतिम संस्कार में 20 लोग और शादी में 50 लोग ही आ सकते हैं। यह आदेश शनिवार को प्रभावित हुई है। नए संक्रमितों में ब्राजील, भारत, अमेरिका, फ्रांस के बाद महाराष्ट्र का नंबर नंबर है। महाराष्ट्र में कोरोना से बने हालात की गंभीरता का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि एक दिन में यहाँ से ज़्यादा केसेस दुनिया के सिर्फ पाँच देशों में ही हैं। पहले नंबर पर ब्राज़ील, दूसरे नंबर पर खुद भारत, तीसरे नंबर पर अमेरिका और चौथे नंबर पर फ्रांस है। इसके बाद सबसे ज़्यादा केसेस महाराष्ट्र में हैं। महाराष्ट्र में फरवरी की तुलना में 475 परसेंट ज़्यादा मरीज मिले हैं। मुंबई में गुरुवार को सबसे ज़्यादा 8,646 केस मिले। इसके बाद पुणे में 8,025 जबकि थाने में चार हज़ार सात सौ पंचानवे केसेस मिले। मार्च में मुंबई में कोरोना के अठासी हज़ार सात सौ दस नए मामले सामने आए, जो कि फरवरी के मुकाबले में 475 परसेंट ज़्यादा है। इस दौरान 216 लोगों की जान गई है। फरवरी के मुकाबले एक सौ इक्यासी परसेंट ज़्यादा है। मार्च में राज्य में 6.6 लाख से ज़्यादा केसेस आए, जो कि फरवरी के मुकाबले में 400 परसेंट ज़्यादा है। बीएमसी ने भी नई गाइडलाइन जारी की है। बहुत हल्के या बिना किसी लक्षण वाले लोग जिन्हें कोई दूसरी बीमारी नहीं है, होम आइसोलेशन में रह सकते हैं, इलाज करवा सकते हैं, उन्हें डॉक्टर की इजाज़त की ज़रूरत नहीं होगी। होम आइसोलेशन के लिए घर में रहने की पूरी व्यवस्था होनी चाहिए। परिवार के सदस्यों के लिए क्वारंटाइन की जगह होनी चाहिए। एचआईवी, हार्ट या कैंसर के मरीज होम आइसोलेशन में रह सकते हैं।
साठ साल के ऊपर के बुजुर्ग और diabetes, hypertension, heart, cancer, kidney और फेफड़े से संबंधित बीमारी से ग्रस्त लोग डॉक्टर के सलाह पर होम आइसोलेशन में रखने की अनुमति दी जाएगी। जिस गर्भवती महिला की डिलीवरी में दो हफ्ते हैं, उससे होम आइसोलेशन की अनुमति नहीं होगी। मुंबई में आज से कड़े प्रतिबंध की संभावना है। आज से मुंबई में कड़े प्रतिबंध लग सकते हैं। मुंबई की मेयर किशोरी पेडनेकर ने कहा कि दुकान को एक दिन बंद और एक दिन खोलना खोले जाने को लेकर फैसला किया जा सकता है। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि शादियों में मेहमानों की संख्या 50 तक सीमित की जा सकती है। वहीं अंतिम संस्कार में शामिल होने वालों की संख्या 20 तक सीमित की जा सकती है। मेयर पेडनेकर ने कहा, इस बात के संकेत भी दिए हैं कि पहले की तरह ट्रेन को भी सिर्फ जरूरत सेवाओं से जुड़े स्टाफ के लिए ही खोला जा सकता है। पुणे में कोरोना मृत्यु की बॉडी अब परिवार को संभालनी होगी। पुणे में नगर निगम ने नया निर्णय जारी किया है। इसमें कहा गया कोरोना पॉजिटिव की घर पर मौत हो तो उसके परिवार वालों को ही शव वाहन तक पहुंचाना होगा। वार्ड अधिकारी की ओर से मृतक के लिए बैग और परिवार के लिए पीपी किट दी जाएगी। उन्हें किट <clears throat> पहनकर शव बॉडी बैग में डालना होगा और फिर शव ढोने वाली गाड़ी में रखना होगा। राज्य में 3.66 लाख एक्टिव केसेस हैं। यहाँ गुरुवार को तिरालीस हजार एक सौ तिरासी नए मरीज मिले हैं। बत्तीस हजार छः सौ इकतालीस मरीज ठीक हुए हैं और दो सौ उनचास की मौत हो गई है। राज्य में अब तक अट्ठाईस पॉइंट छप्पन लाख लोग इस महामारी की चपेट में आ चुके हैं। इनमें से चौबीस पॉइंट थर्टी थ्री लाख चौबीस पॉइंट तैंतीस लाख लोग ठीक हुए हैं, जबकि चौवन हज़ार आठ सौ अट्ठानवे की मौत हो गई है। यहाँ फ़िलहाल 3.66 लाख लोग का इलाज चल रहा है।